नमस्कार, Nagpur HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं Nagpur की विविध हलचल पर।
मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने बृहन्मुंबई महापालिका क्षेत्र में 500 वर्ग फुट तक की संपत्ति के धारकों का संपत्ति कर माफ करने की घोषणा की है। सरकार ने इस कदम पर भारतीय जनता पार्टी के Nagpur शहर के अध्यक्ष विधायक प्रवीण दटके ने सरकार से सवाल किया है कि यदि यह नियम बृहन्मुंबई महानगर पालिका के लिए लागू हो सकते हैं तो यह माफी Nagpur महानगर पालिका क्षेत्र के 500 वर्ग फुट तक की संपत्ति धारकों को क्यों नहीं दी गई। Nagpur शहर राज्य की उपराजधानी है। दटके ने कहा कि विधानसभा में प्रतिपक्ष नेता देवेंद्र फडणवीस ने राज्य में 500 वर्ग फीट तक की संपत्ति पर टैक्स में छूट देने का मुद्दा उठाया था। इसके पश्चात मुख्यमंत्री ने शहरी विकास विभाग की बैठक में यह घोषणा की थी। इस मौके पर शहर विकास मंत्री एकनाथ शिंदे ने कहा कि इस घोषणा में बीएमसी में 500 वर्ग फुट से कम के 16 लाख घरों को लाभ मिलेगा। दटके ने मांग की है कि राज्य में न केवल बृहन्मुंबई महानगर पालिका बल्कि सभी महानगर पालिकाओं के अंतर्गत निवासियों को इस निर्णय का लाभ मिलना चाहिए। Nagpur मेट्रो रेल परियोजना के सीताबर्डी से खापरी मेट्रो स्टेशन और सीताबर्डी इंटरचेंज से लोकमान्य नगर मेट्रो स्टेशन के बीच 26.5 किलोमीटर के रूट पर में मेट्रो ट्रेन का संचालन हो रहा है। जल्द ही 13.5 किलोमीटर रूट पर मेट्रो चलेगी। इसमें सीताबर्डी इंटरचेंज से प्रजापति नगर मेट्रो स्टेशन के बीच 8.5 किलोमीटर और कस्तूरचंद पार्क मेट्रो स्टेशन से ऑटोमोटिव चौक मेट्रो स्टेशन के बीच 5 किलोमीटर का मार्ग शामिल है। कुछ दिन पहले महामेट्रो की ओर से सेंट्रल एवेन्यू और वैष्णो देवी चौक स्टेशन के बीच टेस्ट रन किया गया था। भौगोलिक स्थिति को ध्यान में रखते हुए क्षेत्र में जगह की कमी के कारण प्रजापति नगर स्टेशन का काम बहुत कठिन और चुनौतीपूर्ण था। हालांकि महामेट्रो ने सभी बाधाओं को पार किया और कार्य पूरा किया। कामठी मार्ग पर कार्य करना भी बेहद जटिल था, जिसे सावधानीपूर्वक पूर्ण किया जा रहा है। महामेट्रो ने सभी चुनौतियों को मात कर कार्य पूर्ण करने में सफलता पाई है। उल्लेखनीय है कि इन दोनों मार्गों पर मेट्रो रूट पर सीताबर्डी इंटरचेंज से वैष्णो देवी चौक मेट्रो स्टेशन दरमियान ट्रेन भारतीय रेल से ट्रैक के ऊपर से गुजर रही है। हाल ही में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने सेंट्रल रोड फंड के तहत निर्माणाधीन फुटाला परियोजना का निरीक्षण दौरा किया और वहां किए जा रहे कार्यों का जायजा लिया। महामेट्रो लोक निर्माण विभाग के अंतर्गत कार्य कर रही है। केंद्रीय मंत्री गडकरी महामेट्रो द्वारा किए गए कार्यों पर समाधान व्यक्त करते हुए सुझाव दिया कि फुटाला झील में तैरते रेस्टोरेंट की योजना को किस तरह साकार किया जा सकता है। महामेट्रो के प्रबंध निदेशक डॉक्टर ब्रजेश दीक्षित ने गडकरी को पूरे प्रोजेक्ट की विस्तृत जानकारी दी और अब तक किए गए कार्यों का लेखा जोखा प्रस्तुत किया।
इस अवसर पर Nagpur सुधार प्रन्यास के अध्यक्ष मनोज कुमार सूर्यवंशी, निदेशक परियोजना महामेट्रो महेश कुमार सहित विभाग के अन्य अधिकारी उपस्थित थे। यह परियोजना महामेट्रो Nagpur द्वारा कार्यान्वित की जा रही है और इसमें व्यूअर गैलरी, सड़क के किनारे की दुकानों और पार्किंग प्लाजा का निर्माण शामिल है। कार्य में परिधि सड़कों का डामरीकरण भी शामिल है। परियोजना की कुल लागत 113 करोड़ रुपए है। दर्शक दीर्घा 350 मीटर लंबी है और इसकी क्षमता 4000 व्यक्तियों की है। वीआईपी कार पार्किंग में आठ स्लॉट है और दुपहिया और साइकिल पार्किंग के लिए 24-24 स्लॉट का प्रावधान किया गया है। राष्ट्रीय पत्रिकाओं में लिखने वाली सुप्रसिद्ध लेखिका निर्मला सुरेंद्रन की नवीनतम पुस्तक अनुबंधिता का लोकार्पण नववर्ष के सुअवसर पर सुप्रसिद्ध साहित्यकार डॉक्टर सागर खादीवाला के शुभ हस्ते संपन्न हुआ। ओमिक्रॉन के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए एक सादे कार्यक्रम में व्यंग्यकार अनिल मालोकर, उर्दू और हिंदी भाषा की विदुषी डॉक्टर आदिला खादीवाला, महाराष्ट्र हिंदी साहित्य अकादमी के पूर्व सदस्य अविनाश बागड़े और बांग्ला स्टेज की रंगकर्मी रूबी दास की विशेष उपस्थिति में यह कार्यक्रम संपन्न हुआ। अविशा प्रकाशन की अल्पावधि में ही यह चौंतीसवीं पुस्तक के प्रकाशित होने पर सभी लेखकों ने अविनाश बागड़े को बधाई दी। अनिल मालोकर ने मान्यवरों का आभार माना। Nagpur महानगर पालिका हिंदू सिंधु युवा फोर्स सामाजिक संस्था एवं Nagpur मोबाइल डीलर्स एसोसिएशन द्वारा महारक्तदान शिविर का आयोजन 9 जनवरी को संत सतरामदास धर्मशाला समाधि साहिब जरीपटका में Nani group, Panchamukhi creations, Shri Sai Leela builders, silver system, Shri Swami Satram Das Saheb trust, Vicky Lulla, Murli Wadhwani के सहयोग से सुबह नौ बजे से शाम छह बजे तक किया जा रहा है। संस्था अध्यक्ष गुड्डू केवल रामानी ने बताया कि Nagpur शहर में चल रही रक्त की कमी को दूर करने के लिए शिविर में एक हज़ार से अधिक लोग रक्तदान करने वाले हैं। इसके लिए युवाओं द्वारा पिछले कई दिनों से आसपास के रहवासी परिसरों एवं प्रतिष्ठानों में दस्तक देकर जनजागृति अभियान चलाया जा रहा है। अभियान में अब तक 2000 से अधिक रक्तदाताओं ने अपने अपने नाम स्वेच्छा से दर्ज कराए हैं। 18 से पैंसठ वर्ष तक हर स्वस्थ व्यक्ति रक्तदान कर सकता है। रक्तदाता का वजन 45 किलो से अधिक हो। रक्तदान के पहले रक्तदाता का वजन, ब्लड प्रेशर, बुखार एवं हीमोग्लोबिन चेक किया जाता है। गुड्डू केवल रामानी ने जनता से शिविर में रक्तदान करने की अपील की है। शिविर को सफल बनाने के लिए ओम प्रकाश बत्रा, महेश केवल रामानी, नीतीश गोधानी, राजेश भट्ट आदि प्रयासरत है।
सामाजिक, धार्मिक, शैक्षणिक तथा मानव सेवा के लिए अग्रणी संस्था सर्वमानव सेवा संघ ने निराधार एवं आर्थिक स्थिति से कमजोर परिवार के प्रीमैच्योर बेबी को नया जन्म दिया। निकिता प्रशांत बोरकर डिलीवरी हेतु मेडिकल हॉस्पिटल में आठवें महीने में ही काफी दर्द होने से भर्ती हुई। बच्चे के जन्म के समय वजन कम होने से डॉक्टरों ने वेंटिलेटर पर रखने को कहा, लेकिन मेडिकल में वेंटिलेटर की कमी के कारण निजी अस्पताल में ले जाने की सलाह दी। किंतु आर्थिक स्थिति से अत्यंत कमजोर होने और कम से कम 30 दिन वेंटिलेटर की आवश्यकता होने से पति पत्नी निराश हो गए। उन्हें भाजपा कार्यकर्ता के माध्यम से सर्व मानव सेवा संघ के प्रधानमंत्री आवास योजना तरोड़ी शाखा के अध्यक्ष प्रीतम बोकड़े से संपर्क किया। उन्होंने संस्थापक अध्यक्ष सुभाष कोटेचा के सहयोग से तत्काल एम्बुलेंस बुलाकर सक्करदरा स्थित मोगरे चाइल्ड हॉस्पिटल में आधी रात को नवजात शिशु को भर्ती कराया। शिशु को 45 दिन वेंटिलेटर पर रखा गया। दवाइयां एवं ट्रीटमेंट का खर्च संस्था ने उठाया। सुभाष कोटेचा ने डॉक्टर शर्मिष्ठा संदीप मोगरे का अभिनंदन किया तथा अक्षय बेलसरे, प्रीतम बोकड़े, विजय खंडे, राहुल केदार ने शाल और श्रीफल से उनका सत्कार किया। महिला कांग्रेस सेल अध्यक्ष नीता डिसूजा ने Nagpur शहर महिला अध्यक्ष के पद पर कांग्रेस की कार्यकर्ता नैश अली को मनोनीत किया है। प्रदेश अध्यक्ष संध्या सवालाखे ने संपूर्ण महाराष्ट्र के जिला अध्यक्षों के नियुक्ति पत्रों पर मुहर लगाई है। उल्लेखनीय है कि नैश ने महिला कांग्रेस के विभिन्न पदों पर आम जनता के लिए कई जनोपयोगी कार्य किए हैं। वर्तमान अध्यक्ष प्रज्ञा बड़वाई के स्थान पर नैश की नियुक्ति की गई है। नैश ने अपनी नियुक्ति पर खुशी जताते हुए कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष सोनिया गांधी, राहुल गांधी, प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोले, प्रदेश महिला अध्यक्ष संध्या सवालाखे, विधायक व शहर अध्यक्ष विकास ठाकरे, कांग्रेस नेता नाना पटोले का आभार माना और आम जनता की सेवा हेतु कटिबद्ध रहने का वादा किया। अखंड भारत विचार मंच की ओर से प्राचीन शिव मंदिर मानकापुर में श्री राम कथा का आयोजन किया गया। श्री राम कथा का समय दोपहर तीन बजे से शाम सात बजे तक रखा गया है। संगीत में श्री राम कथा का सुंदर सरस सरस पान चित्रकूट के राम कथाकार राजन महाराज भक्तों को करा रहे हैं। कथा का आरंभ मंगल कलश यात्रा के साथ हुआ। कलश यात्रा में 21 कलशधारी महिलाएं चल रही थी। उनके साथ सिर पर पोथी रखकर यजमान मनोज कुमार सिंह अपने परिवार के साथ चल रहे थे। मार्ग पर पुष्प वर्षा कर कलश यात्रा का स्वागत किया जा रहा था। इसके बाद कथाकार राजन महाराज ने श्री राम कथा का आरंभ करते हुए कहा कि राम कथा राम दर्शन की, राम मिलन की सीढ़ी है।
श्री राम का नाम लेने से ही व्यक्ति शुद्ध हो जाता है। श्री राम कथा जीवन के दोष दूर करती है। हर व्यक्ति को रोजाना श्री राम का नाम लेकर अपने हर दिन के दोषों से मुक्त होना चाहिए। कार्यक्रम के सफलतार्थ राष्ट्रीय उपाध्यक्ष भागवत सिंह खंगार, दीपक पांडे, वासुदेव द्विवेदी, मंच के सभी पदाधिकारी, कार्यकर्ता तथा भक्तगण प्रयासरत है। विनकर आघाड़ी महाराष्ट्र प्रदेश के संयोजक श्याम चांदेकर ने सूक्ष्म लघु उद्योग मंत्री नारायण राणे से Nagpur के सेंटर पॉइंट होटल में मुलाकात करके कहा कि 12 प्रतिशत जीएसटी करने से कपड़ा व्यापारियों में नाराजगी है। कपड़ा व्यापारी तीन महीने की उधारी पर छोटे व्यापारियों को कपड़ा देता है, जिस कारण जीएसटी बढ़ने से व्यापारियों में नाराजगी बढ़ गई है। इसलिए यह जीएसटी पाँच प्रतिशत करके व्यापारियों को राहत देने की मांग की गई। कपड़ा एक जीवनावश्यक वस्तु है, इसलिए धागे को जीवनावश्यक वस्तुओं की सूची में शामिल करने की मांग भी श्याम चांदेकर ने की। इस अवसर पर खादी ग्रामोद्योग के सदस्य जयप्रकाश गुप्ता, विनकर आघाड़ी विदर्भ संयोजक गजानन खापरे, विनकर आघाड़ी Nagpur संयोजक किशोर उमरेडकर, कामगार आघाड़ी संयोजक भास्कर पराते, जयप्रकाश पारेख, जयसिंह कछवा, गणेश रंभाड़, युवराज निपाने आदि कार्यकर्ता तथा पदाधिकारीगण उपस्थित थे। आज 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल, कामटी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दत्त के मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामवाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांच पावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है। आदिवासी हलबा समाज के हलबा एल्गार महामोर्चा के जगदीश खापेकर के नेतृत्व में समाज की ज्वलंत मांगों को लेकर आक्रोश जताते हुए Nagpur के झाड़े चौक पर अनशन जारी है। इस अनशन के दौरान अनशनकारियों ने सरकार के विरोध में लोटांगन आंदोलन कर आक्रोश व्यक्त किया। इस आंदोलन में उपोषणकर्ता रवि पौनीकर, रवि पराते, दुर्गेश पारखेड़कर, विलास पराते, प्रेमलाला भांडतकर, अजय दलाल, गुलवंत झाड़े, केशव आनेरकर, अश्विन अंजीकर, शुभम पौनीकर, विनोद पौनीकर, मोरेश्वर पराते, पंकेश निमजे, तोमेश्वर पराते, राजेश बंडे, विजय नंदनवार, पंकज बिनेकर, मारुति निनावे, सागर भनारकर, विजय मौंदेकर का समावेश रहा।
Nagpur महानगर पालिका ने 15 से 18 वर्ष आयु वर्ग के लड़के और लड़कियों का टीकाकरण आज 3 जनवरी से शुरू करने का निर्णय लिया है। मनपा प्रशासन ने 15 से 18 वर्ष के आयु वर्ग में टीकाकरण के लिए शहर में 60 टीकाकरण केंद्र स्थापित किए हैं। विशेष रूप से स्कूलों के अनुरोध पर स्कूलों में टीकाकरण केंद्र स्थापित किए जाएंगे। 18 साल के बच्चों का टीकाकरण नियमित रूप से जारी रहेगा। Nagpur शहर में 15 से 18 साल के बच्चों के टीकाकरण के लिए Nagpur महानगर पालिका, सरकारी मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल, एम्स, मनपा के इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, प्रगति हॉल दिगोरी, आइसोलेशन अस्पताल, मध्य रेलवे अस्पताल, डॉक्टर आम्बेडकर अस्पताल कामठी रोड सहित सात केंद्र बनाए गए हैं। इन केंद्रों पर सोमवार 3 जनवरी को सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे तक कोविड वैक्सीन दी जाएगी। केवल 18 वर्ष की आयु से कम उम्र के बच्चों को कोवैक्सीन का टीका लगाया जाएगा। दूसरा डोज 28 दिनों के बाद दिया जाएगा। 31 दिसंबर 2007 को या उससे पहले पैदा हुए सभी बच्चे टीकाकरण के लिए पात्र हैं। टीकाकरण के बाद बच्चों की निगरानी के लिए डॉक्टर उपलब्ध रहेंगे और उन्हें आधे घंटे में घर छोड़ दिया जाएगा। काटोल Nagpur से लगा हुआ एक बड़ा शहर है। हम इस शहर के सामाजिक, आर्थिक और शैक्षिक विकास के लिए अपने प्रयास जारी रखेंगे। केंद्रीय राजमार्ग और सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने आश्वासन दिया कि वे किसानों के विकास के साथ-साथ युवाओं के लिए भी काम करेंगे। काटोल नगर परिषद के विभिन्न विकास कार्यों का भूमि पूजन एवं लोकार्पण करते हुए केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने यह बात कही। इस अवसर पर भाजपा नेता चरण सिंह ठाकुर, सांसद कृपाल तुमाने, विधायक आशीष जायसवाल, पूर्व विधायक गिरीश व्यास, सुधाकर कोहले, अरविंद गजभिये, उकेश चौहान आदि उपस्थित थे। गडकरी ने कहा कि आज जिस जलतरण तालाब का उद्घाटन किया गया है वह अंतर्राष्ट्रीय स्तर का होना चाहिए। यह तालाब उसी पैटर्न का हो गया है। अब इस तालाब में प्रशिक्षित बच्चे राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर तैराकी प्रतियोगिताओं में जाएंगे। शहर में दो बड़े मल्टीप्लेक्स थिएटर भी होने चाहिए। छात्रों को प्रोत्साहित करने के लिए सुबह इस थिएटर में राष्ट्रीय नायकों की फिल्में दिखाई जानी चाहिए। साथ ही जिले के हर गांव में खेल के मैदान की स्थापना की जाए। जिले के सामाजिक एवं सांस्कृतिक विकास के लिए जिले में सांस्कृतिक एवं खेलकूद उत्सवों का आयोजन किया जाए। इस आशय के विचार गडकरी ने उद्घाटन समारोह के अवसर पर व्यक्त किए। शिवसेना की विंग शिव अल्पसंख्यक सेना महाराष्ट्र के उपाध्यक्ष महबूब भाई के आदेशानुसार और अनीस चमड़िया व प्रतीक बहुगुणा के मार्गदर्शन में विदर्भ संपर्क प्रमुख संतोष ठाकुर, सह संपर्क प्रमुख विनोद कल्याणी के नेतृत्व में एक प्रतिनिधिमंडल ने सीताबर्डी पुलिस थाने में ज्ञापन सौंपा। प्रतिनिधिमंडल के सदस्यों ने सोशल मीडिया द्वारा अल्पसंख्यक समुदाय के महिलाओं के खिलाफ अपमानजनक कंटेंट दिखाए जा रहे एक ऐप के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग की।
इस प्रतिनिधिमंडल में मुख्य रूप से Nagpur जिला अध्यक्ष बंटी पांडेल, जिशान काजी, रमजान अंसारी, सोहेल शेख, शुभम बोलधन आदि उपस्थित थे। All India retirement railway association Madhya railway Nagpur द्वारा पेंशनर दिवस के अवसर पर डॉक्टर बालकृष्ण महाजन के 110वीं बार रक्तदान करने पर 10 पुस्तकों के प्रकाशित होने पर तथा यूट्यूब पर प्रसारित लघु नाटिका के लेखन कार्य को मद्देनजर रखते हुए उन्हें शाल, श्रीफल, बुके और मोमेंटो देकर सम्मानित किया गया। इस अवसर पर सुप्रसिद्ध कार्डियोलॉजिस्ट डॉक्टर अजीज खान, अधिवक्ता यूनियन के पदाधिकारियों सहित सेवानिवृत्त कर्मचारी तथा पदाधिकारीगण उपस्थित थे। नववर्ष के अवसर पर श्री गुरुदेव सेवा मंडल के सभी गुरुदेव भक्तों ने नववर्ष की शुभकामनाएं दी और संत जगनाड़े महाराज की पुण्यतिथि उत्साह के साथ मनाई। कार्यक्रम में बड़ी संख्या में श्रद्धालु व समाज के लोग शामिल हुए। सर्वप्रथम संत जगनाड़े महाराज की पूजा अर्चना कर राष्ट्रवंदन किया गया। इस अवसर पर कामठी तालुका गुरुदेव सेवा मंडल के प्रकाश भालेराव, पुंडलिक चौधरी, भैयालाल मक्के, जिला आयोजक टेकाड़े गुरुजी, नालिनी धुदास, बबनराव टेंगरे, रामाजी टेंगरे, गंगाराम गौरकर, पंकज चौधरी, संभाजी सोनवने, हरिलाल टाटोड़े, अरविंद चौधरी, सुरेश सोनवने, देवनाथ माहुरे, चिंटू कालस्कर, ईश्वर काकड़े, नम्रता काले, सविता काले, गीता तातोड़े, रेखा कड़ू, सविता भालेराव, अजय गैधाने, यश भालेराव, सक्षम काले, प्रिंस काले, युगल राउत समेत सैकड़ों कार्यकर्तागण मौजूद थे। महानगर भाजपा कामगार आघाड़ी और शिव संकल्प प्रतिष्ठान Nagpur के संयुक्त तत्वाधान में मध्य Nagpur और पूर्व Nagpur में भव्य ई श्रम कार्ड शिविर, universal pass, digital health card और सांसद हेल्थ कार्ड वितरण शिविर का आयोजन कर छोटे बच्चों में ड्राइंग बुक बांटा गया। इस कार्यक्रम का उद्घाटन महापौर दयाशंकर के शुभ हस्ते किया गया और कार्यक्रम में शहर भाजपा अध्यक्ष विधायक प्रवीण दटके, प्रमुख अतिथि विकास कुंभारे, विधायक कृष्णा खोपड़े, पूर्व विधायक गिरीश व्यास, भाजपा कामगार आघाड़ी अध्यक्ष भास्कर पराते, नगर सेवक मनोज चाफले, नगर सेविका श्रद्धा पाठक मुख्य रूप से उपस्थित थे। कार्यक्रम में छत्रपति शिवाजी महाराज की प्रतिमा को पुष्प अर्पण करके अभिवादन किया। भाजपा कामगार आघाड़ी और शिव संकल्प प्रतिष्ठान Nagpur की ओर से रुपेश हेडाऊ और राहुल पराते ने मान्यवरों का सत्कार किया। कार्यक्रम का प्रास्ताविक भाषण भास्कर पराते ने दिया। महापौर दयाशंकर तिवारी एवं विधायक कृष्णा खोपड़े ने मार्गदर्शन करते हुए कहा कि जनता के हित में भारतीय जनता पार्टी पूरी ताकत से प्रयासरत है। हम सरकार की योजना सामान्य नागरिक तक जरूर पहुंचाएंगे। कार्यक्रम का संचालन विलास पराते ने किया। कार्यक्रम की सफलता के लिए सागर तिवारी, पवन नगरधने, रोशन हेडाऊ आदि पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं ने परिश्रम किया।
नववर्ष का स्वागत करते हुए सेवाभावी संस्थान सक्करदरा व्यापारी संघ के तत्वाधान में मानव सेवा को समर्पित रक्तदान शिविर का आयोजन महाराजा हॉल में किया गया। समस्त रक्तदाताओं को डोनर कार्ड, प्रशस्ति पत्र एवं स्मृति चिन्ह प्रदान कर सम्मानित किया गया। मंच पर सक्करदरा पुलिस स्टेशन के निरीक्षक धनंजय पाटिल, संस्थापक समिति के डॉक्टर मनमोहन राठी, नरेंद्र सतीजा, अध्यक्ष सतीश चौधरी, डॉक्टर गणेश खंडेलवाल एवं शिविर के संयोजक हनी वाधवानी उपस्थित थे। विशेष उपलब्धियों के लिए धनंजय पाटिल, नगर सेविका दिव्या धुरड़े एवं समाजसेवी दीपक धुरड़े का शाल व श्रीफल प्रदान कर सत्कार किया गया। संस्था के प्रयासों की सराहना करते हुए पाटिल ने कहा कि व्यापारियों की इस संस्था की समाज सेवा अनुकरणीय है। उन्होंने कहा कि मरीजों की सेवा एवं रक्तदान जीवन का सर्वश्रेष्ठ काम है, यही सच्ची मानव सेवा है। जीएसके ब्लड सेंटर की ओर से डॉक्टर आशीष खंडेलवाल ने वाधवानी को स्मृति चिन्ह प्रदान कर सम्मानित किया। कार्यक्रम का संचालन नरेंद्र सतीजा ने किया। आभार राजू कावले ने माना। कार्यक्रम के सफल आयोजन में अनिल खत्री, विलास वैतागे, अनिल जायसवाल, प्रकाश कावले, नितिन अशोक वाधवानी, गणेश जायसवाल, विजय राउत, गौरव जैन, सुधाकर राउत, रितेश जयदीप आदि का विशेष सहयोग रहा। आदिवासी हलबा समाज के हलबा एल्गार महामोर्चा ने जगदीश खापेकर के नेतृत्व में चल रहा आदिवासी हलबा समाज का अनशन पिछले तेरह दिनों से जारी है। तेरहवें दिन आदिवासी हलबा समाज की महिलाएं अनशन स्थल पर पहुंची और मांगों को लेकर आक्रोश जताते हुए सरकार के विरोध में Nagpur के झाड़े चौक लालगंज में बड़ी संख्या में अनशन शुरू किया। अनशनकर्ताओं में मनीषा पौनीकर, त्रिवेणी पौनीकर, कौशल्या पारखेड़कर, ललिता शेठे, कांता पौनीकर, उमा पराते, मेघा पारखड़ेकर, वंदना नंदनवार, संगीता निमजे, रवीना पौनीकर, रवि पराते, दुर्गेश पारखेड़कर, मनोहर पारखेड़कर, कृष्णराव मोहने, प्रेमलाल भांदक्कर, पुरुषोत्तम सेलुकर, विनोद पौनीकर, अभय धकाते, शिवशंकर रणदिवे, दीपक उमरेडकर, अरविंद गडीकर, प्रदीप पौनीकर, लक्ष्मण पाटराबे, संदीप चीजघरे, विजय नंदनकर, शेखर सेलुकर, सूर्यकांत उमरेडकर आदि का समावेश रहा। शहर युवक कांग्रेस में सक्रिय नेता व समाजसेवी शोएब रंगूनवाला ने शहर महिला कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष बनने पर नयश नुसरत अली का सत्कार किया। इस अवसर पर नयश नुसरत अली ने वसीम खान को अपना पुराना साथी बताया और उन्होंने आगे भी उसके साथ कांग्रेस पार्टी के जनहित में किए जा रहे कार्य करने की उम्मीद जताई। साथ ही अली ने शोएब रंगूनवाला का भी आभार माना। वसीम खान ने कहा कि अली की नियुक्ति के बाद महिला कांग्रेस में एक नया जोश और बदलाव आएगा। इस अवसर पर नंदा अतकरे, आदर्श जायसवाल तथा अन्य कार्यकर्ता एवं पदाधिकारीगण उपस्थित थे।
तो nagpur हलचल में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।